नमस्कार, मैं हूँ डॉक्टर चंद्रदेव यादव। मैं पिछले 22 वर्षों से साहित्य और पत्रकारिता का अध्यापन और उससे संबंधित लेखन कर रहा हूँ। इस समय मैं जामिया मिल्लिया इस्लामिया के हिंदी विभाग में प्रोफेसर के पद पर कार्यरत हूँ। आज हम हिंदी के वर्तमान स्वरूप का अध्ययन के संबंध में विचार करेंगे। इस प्रकरण में आज जिन बिंदुओं पर चर्चा की जाएगी वे हैं वर्तमान में हिंदी की स्थिति, विभिन्न क्षेत्रों में हिंदी का स्वरूप, साहित्यिक हिंदी, मीडिया की हिंदी, प्रयोजन मूलक हिंदी, प्रशासनिक हिंदी, वाणिज्य व्यापार की हिंदी, विज्ञान एवं तकनीक के क्षेत्र में हिंदी, विविध क्षेत्रों में हिंदी। सबसे पहले वर्तमान में हिंदी की स्थिति के बारे में विचार करते हैं। विस्तृत रूप से हिंदी सत्रह बोलियों का प्रतिनिधित्व करने वाली भाषा है, किंतु आज हम शिक्षा, साहित्य, जनसंचार, वाणिज्य व्यापार और प्रशासनिक कार्यों के लिए जिस हिंदी का व्यवहार करते हैं वह शौरसेनी अपभ्रंश से विकसित खड़ी बोली हिंदी है। लेकिन सच्चाई यह भी है कि अलग अलग क्षेत्रों में सामान्य बातचीत और अन्य प्रकारियों में शेष सोलह बोलियों का भी प्रयोग हो रहा है। बाह्य स्तर पर विविधता के बावजूद आंतरिक स्तर पर हिंदी में ज़बरदस्त एकता है। लेकिन वर्तमान समय में हमारे जीवन में नए विदेशी शब्दों का ऐसा प्रवाह उमड़ा है कि हिंदी का स्वरूप ही बदलता जा रहा है। भाषा मिश्रण के कारण हिंदी भाषी विचलन का शिकार हैं। कुछ लोगों के अनुसार हिंदी के विकास के लिए यह शुभ है, जबकि दूसरे विद्वानों की राय में इससे हिंदी की प्रकृति पर विपरीत असर पड़ रहा है। निस्संदेह हिंदी हिंदी देश की ही भाषा नहीं है, बल्कि वह पूरे भारत में बोली और समझी जाती है। हिंदी अंतर्राष्ट्रीय भाषा बनने की दिशा में अग्रसर है। दुनिया के 176 विश्वविद्यालयों में इसकी पढ़ाई हो रही है, लेकिन भारत की राजभाषा होने के बावजूद हिंदी को विधायिका, कार्यपालिका और न्यायालयों में अभी भी वह स्थान प्राप्त नहीं हुआ है जिसकी वह हकदार है। भौगोलिक दृष्टि से हिंदी का क्षेत्र बहुत व्यापक है, इसीलिए उसमें विविधता है। चेन्नई और कर्नाटक में इसे दक्कनी हिंदी कहा जाता है, तो कलकत्ता में कलकतिया हिंदी और बम्बई में बम्बैया हिंदी।
इधर जब से भारतीयों का झुकाव अंग्रेज़ी की ओर अधिक हुआ है, तब से हिंदी अंग्रेज़ी मय होती जा रही है। पिछले डेढ़ दो दशकों से प्रचलित इस तरह की भाषा को हिंग्लिश नाम दिया गया है। इस तरह की हिंदी में वाक्य हिंदी का ही रहता है, किंतु वाक्य के बीच में अनावश्यक रूप से अंग्रेज़ी के शब्दों का प्रयोग किया जाता है। आपको मालूम होगा कि हिंदी में एक ही भाव को व्यक्त करने के लिए अनेक शब्द पाए जाते हैं। इन्हें पर्यायवाची और समानार्थी शब्द कहा जाता है। विदेशी भाषा के ज़्यादातर शब्दों के भावों को व्यक्त करने के लिए हिंदी में शब्द उपलब्ध हैं। इसलिए अपनी भाषा के प्रचलित शब्दों की उपेक्षा करके अंग्रेज़ी या अरबी फारसी के अप्रचलित शब्दों का प्रयोग करना कतई बुद्धिमानी नहीं कही जा सकती। हाँ, जिन विदेशी शब्दों के लिए हमारी भाषा में विकल्प नहीं है, उनका बेधड़क इस्तेमाल किया जाना चाहिए। इस तरह के विदेशी शब्दों के प्रयोग से कोई भाषा बिगड़ती नहीं, बल्कि समृद्ध होती है। हिंदी भाषा का प्रयोग विभिन्न प्रयोजनों के लिए किया जाता है। वह सूचना, शिक्षा और मनोरंजन के साथ साथ साहित्य संस्कृति की भी भाषा है। न्यायिक और विधिक मामलों में बेशक उसका इस्तेमाल कम होता है, फिर भी वह व्यापक भारतीय समाज की आकांक्षाओं की भाषा है। संवैधानिक व्यवस्था के बावजूद हिंदी अगर ठीक से प्रशासनिक कार्यों में प्रयुक्त नहीं होती है तो इसका अभिप्राय यह नहीं है कि वह इस उद्देश्य की पूर्ति में अक्षम है, बल्कि इसका सीधा सा अर्थ है कि वह दृढ़ राजनैतिक इच्छा शक्ति के अभाव के कारण पिछड़ी हुई है और राजनैतिक साजिश का शिकार है। किसी भी भाषा का व्यवहार कई स्तरों पर होता है। घर परिवार और सामाजिक कार्य व्यापार से लेकर रचनात्मक लेखन और चिंतन तक के लिए उसका प्रयोग किया जाता है। हिंदी भी सामान्य बोलचाल से लेकर साहित्य, पत्रकारिता और प्रशासनिक कार्यों के लिए इस्तेमाल की जाती है। इन्हीं आधारों पर उसके अनेक रूप विकसित हुए हैं। उल्लेखनीय है कि हिंदी राजभाषा भी है और राष्ट्रभाषा भी। भारत के स्वतंत्र होने के बाद हिंदी को राजभाषा बनाया गया। संविधान के अनुच्छेद 343 खंड एक में उल्लेख किया गया है कि संघ की राजभाषा हिंदी और लिपि देवनागरी होगी। संघ की राजभाषा से अभिप्राय है संसद, न्यायालय और प्रशासन की भाषा। राजभाषा का स्वरूप राष्ट्रभाषा से थोड़ा भिन्न है। राजभाषा औपचारिक होती है और राष्ट्रभाषा अनौपचारिक। राजभाषा के प्रयोग का क्षेत्र सीमित और राष्ट्रभाषा का विस्तृत होता है। यही नहीं, हिंदी हमारे देश की संपर्क भाषा भी है। अब हम अलग-अलग क्षेत्रों में हिंदी के स्वरूप पर विस्तार से चर्चा करेंगे।
हिंदी की एक कहावत है, कोस कोस पर बदले पानी, चार कोस पर बानी। ठीक इसी तरह माध्यम और क्षेत्र बदलते ही हिंदी का स्वरूप बदल जाता है। इनमें भाषा तो लगभग एक जैसी रहती है, किंतु शैली बदल जाती है। शैली भेद भाषा के प्रकार्यों पर निर्भर करता है। जैसे साहित्य और रचनात्मक क्षेत्र में कर का अर्थ हाथ तथा कानून होता है और विधि का अर्थ तरीका, पद्धति, कानून, भाग्य एवं ब्रह्मा, जबकि प्रशासनिक क्षेत्र में इनके एक ही अर्थ होते हैं। ये दोनों पारिभाषिक शब्द हैं और अंग्रेजी के टैक्स तथा लॉ के हिंदी अनुवाद हैं। भाषा का यह मामला औपचारिक और अनौपचारिक प्रयोग से भी जुड़ा है, क्योंकि अनौपचारिक भाषा में जो आत्मीयता और खुलापन होता है वह औपचारिक भाषा में नहीं दिखाई देता है। साहित्य की हिंदी सामान्य हिंदी और अन्य प्रयोजनों वाली हिंदी से भिन्न होती है। साहित्य की भाषा अलंकार, बिंब, प्रतीक, शब्द शक्ति आदि रचनात्मक लेखन के विशेष भाषिक उपादानों से युक्त होती है। यानी साहित्यिक भाषा ललित और अनुरंजक होती है। फिल्म एवं पत्रकारिता की कुछ विधाओं को छोड़कर वाणिज्य, व्यापार और प्रशासनिक कार्यों के लिए इस तरह की भाषा का इस्तेमाल नहीं किया जाता है। स्वतंत्रता पूर्व की साहित्यिक हिंदी में तत्सम शब्दावली और कलात्मकता का आग्रह कुछ अधिक था, लेकिन वर्तमान समय में साहित्यिक हिंदी जनभाषा के बहुत निकट आ गई है। लेकिन कभी-कभी सीधी सपाट दिखते हुए भी ऐसी हिंदी अपने व्यंजना व्यापार में सामान्य भाषा से बिल्कुल भिन्न हो जाती है। जैसे एक आदमी रोटी बेलता है, एक आदमी रोटी खाता है, एक तीसरा भी आदमी है जो न रोटी बेलता है न रोटी खाता है, वह रोटी से खेलता है। मैं पूछता हूँ, वह तीसरा आदमी कौन है? मेरे देश की संसद मौन है। लेकिन जब हम पढ़ते हैं कि जो कुछ हो मैं न संभालूंगा इस मधुर भार को जीवन के, तो हमें इसका अन्वय करके इसके पद क्रम को कर्ता, कर्म और क्रिया के हिसाब से व्यवस्थित करना पड़ता है। जब हम इसे इस तरह लिखते हैं, जो कुछ भी हो जीवन के इस मधुर भार को मैं नहीं संभालूंगा, तब जाकर अर्थबोध संभव हो पाता है। कविता की अपेक्षा गद्य की भाषा आसान होती है। इस समय हिंदी साहित्य की प्रायः सभी विधाओं में रचनात्मक किंतु आसान भाषा का प्रयोग किया जा रहा है।
मीडिया यानी जनसंचार की हिंदी सीधी सपाट भी होती है और कलात्मक भी। आजकल मीडिया भाषा की प्रयोगशाला बना हुआ है, इसीलिए उसमें भाषिक विचलन अधिक है। मीडियाकर्मी हिंदी को जनोन्मुखी बनाने के चक्कर में उसके स्वरूप को बिगाड़ रहे हैं। हिंदी के लोक प्रचलित और आसान शब्दों की उपेक्षा करके वे अंग्रेजी और अरबी फारसी के अप्रचलित और कठिन शब्दों का इस्तेमाल कर रहे हैं। हिंदी में मीडिया के ज़रिए अंग्रेजी के सर्वाधिक शब्द आए हैं। मीडिया का क्षेत्र व्यापक है, इसलिए उसकी भाषा में विविधता है। कुछ एक समाचार पत्रों और टीवी न्यूज़ चैनलों की हिंदी हिंग्लिश हो चुकी है। इसी तरह प्राइवेट एफएम चैनलों के कुछ कार्यक्रमों की भाषा में भदेसपन अधिक होता है। फिल्म और धारावाहिकों की हिंदी रचनात्मक तो होती है, किंतु यहाँ भी भाषा का ज़बरदस्त मिश्रण दिखाई देता है। बहुत सारे एंकर, रिपोर्टर और अभिनेता अभिनेत्री हिंदी के कुछ शब्दों का ठीक से उच्चारण भी नहीं कर पाते हैं। मोबाइल, इंटरनेट और दूसरे आधुनिक उपकरणों ने हिंदी लिखने हेतु विशेष सुविधा मुहैया कराया है, किंतु इनसे हिंदी का स्वरूप विकृत हुआ है। यूनिकोड के जरिए कंप्यूटर अथवा मोबाइल पर हिंदी लिखना आसान हो गया है। हिंदी का एक विशाल वर्ग अपने मोबाइल, लैपटॉप या टैबलेट पर रोमन लिपि में हिंदी लिख रहा है। सोने में सुहागा यह कि इस वर्ग ने हिंदी शब्दों की वर्तनी भी संक्षिप्त कर दी है। हिंदी के सैकड़ों शब्दों के कोड वर्ड तैयार किए जा चुके हैं और उपभोक्ता उनका प्रयोग भी कर रहे हैं। हिंदी को सबसे बड़ा खतरा इस रोमन लिपि वाली हिंदी से है। कुछ लोगों का मानना है कि रोमन लिपि में लिखने से हिंदी अंतर्राष्ट्रीय भाषा बन जाएगी। उनकी ऐसी सोच भ्रम के सिवा और कुछ नहीं है। निस्संदेह मीडिया की वजह से हिंदी का विस्तार हुआ है, किंतु भाषा के सरलीकरण के नाम पर उसने हिंदी के स्वरूप को बिगाड़ा भी है। मीडिया कर्मी कभी-कभी उपयुक्त शब्दों का चुनाव नहीं कर पाते हैं तो कभी उपसर्ग, प्रत्यय और संधि समास वाले शब्दों को अशुद्ध लिख बैठते हैं। उनकी भाषा में वर्तनी की अशुद्धियाँ होना आम बात है, जैसे अमादा, आक्रामक, अत्यधिक, अभ्यारण्य, अंतर्वस्त्र, अभेद्य, आर्द्रता, ऋग्वेद, कर्तव्यनिष्ठता, बाहुल, बाखूबी, तमका, तदोनुसार, दंपत्ति, नींबू, पुनरुद्धार, महत्वाकांक्षा, राज्याभिषेक, विवाहेतर, वैज्ञानिक, संवैधानिक, सौंदर्यता आदि। फिल्मों की हिंदी में मिश्रित भाषा का प्रयोग किया जाता है। विज्ञापन की हिंदी भी मीडिया के अंतर्गत आती है। विज्ञापनों की हिंदी में भी उसी तरह की खूबियां और खामियां पाई जाती हैं जैसी कि समाचार पत्रों, टीवी न्यूज़ चैनलों और फिल्मों की हिंदी में पाई जाती हैं। यहाँ ठंडा मतलब कोका कोला होता है, और तो और यहाँ ठंडे का तड़का भी लगाया जाता है।
प्रयोजन शब्द का अर्थ है उद्देश्य, अर्थात किसी खास उद्देश्य को लेकर चलने वाली हिंदी को प्रयोजन मूलक हिंदी कहा जाता है। दूसरे शब्दों में कार्यालयों, बैंकों, व्यावसायिक क्षेत्रों आदि में प्रयुक्त भाषा को प्रयोजन मूलक हिंदी कहते हैं। लेकिन प्रयोजन मूलक हिंदी का स्वरूप सामान्य अथवा साहित्यिक हिंदी से भिन्न होता है। इस प्रकार की हिंदी में औपचारिकता अधिक होती है। इसमें भावात्मकता का अभाव होता है। जनसंचार माध्यमों की हिंदी को भी प्रयोजन मूलक हिंदी के अंतर्गत शामिल कर लिया जाता है, किंतु अपने स्वरूप और प्रकृति में जनसंचार माध्यमों की हिंदी इससे बिल्कुल भिन्न होती है। पत्रकारिता की भाषा को साहित्य की भाषा से चाहे जितना अलग कर लें, मगर हकीकत में वह प्रशासनिक हिंदी की अपेक्षा साहित्यिक भाषा के अधिक निकट है। प्रयोजन मूलक हिंदी के अंतर्गत अब हम प्रशासनिक हिंदी, वाणिज्य व्यापार, विज्ञान एवं तकनीक और विधिक क्षेत्रों में प्रयुक्त हिंदी के बारे में बात करेंगे। प्रशासनिक हिंदी को कार्यालयी हिंदी भी कहा जाता है। वास्तव में सरकारी एवं सार्वजनिक क्षेत्र के कार्यालयों में प्रयुक्त हिंदी को प्रशासनिक हिंदी कहा जाता है। स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान सभा द्वारा यह निर्णय लिया गया कि स्वाधीन देश में सरकारी कामकाज अपने देश की भाषा में होना चाहिए। इसी के फलस्वरूप भारतीय संविधान में हिंदी को संघ परिवार की भाषा घोषित किया गया। प्रशासनिक हिंदी का स्वरूप बिल्कुल अलग है। कहा तो यह जाता है कि इसमें सरलता, स्पष्टता और बोधगम्यता होती है। इसका प्रयोग सामान्य जनता को ध्यान में रखकर किया जाता है। यह अनौपचारिक भाषा होती है। इसमें आत्मनिष्ठता नहीं होती है। इसमें प्रयुक्त शब्दावली एकार्थक और प्रायः अनूदित होती है। लेकिन तमाम दावों के बावजूद प्रशासनिक हिंदी बहुत आसान नहीं होती है। एक उदाहरण देखिए। ऊपर दिए गए विषय पर इसी मंत्रालय के समसंख्यक पत्र तारीख 18 मई चौहत्तर के बारे में मुझे आपसे अनुरोध करने का निदेश हुआ है कि इस मंत्रालय के एक अधीनस्थ कार्यालय केंद्रीय हिंदी निदेशालय के द्वितीय श्रेणी के राजपत्रित अधिकारियों की तदर्थ नियुक्तियों को नियमित करने के बारे में आयोग की सहमति शीघ्र भेजने की कृपा करें। भवदीय क ख ग, अवर सचिव, भारत सरकार। ध्यान दीजिए, इसमें प्रयुक्त समसंख्यक, निदेश, तदर्थ और अवर शब्द आसान नहीं है। ये प्रशासनिक क्षेत्र के तकनीकी शब्द हैं। प्रशासनिक हिंदी में बहुत से शब्दों के रूप पूर्व निर्धारित होते हैं, इसलिए उनका प्रयोग इसी तरह होता है। यही कारण है कि हम समसंख्यक की जगह इसी संख्या वाले और निदेश की जगह निर्देश का प्रयोग नहीं कर सकते।
वाणिज्य व्यापार का संबंध समाज के सभी लोगों से होता है, लेकिन वाणिज्य व्यापार से जुड़े लोगों की भाषा सामान्य भाषा से भिन्न होती है। दैनिक जीवन में हमारा सामना उपभोक्ता, खुदरा मूल्य, कैश मेमो, भुगतान, वित्तीय वर्ष, रसीद, शेयर शेयर बाजार, निवेश, रिकॉर्ड, डिबेंचर, पूंजी निवेश, लिवाली, बिकवाली, ऋण, ऋणदाता, नकदी, अंतरण आदि शब्दों से होता है। यह या इस तरह की शब्दावली अधिकतर अंग्रेजी से अनूदित होती है, इसलिए यह कहीं-कहीं बहुत कठिन होती है। उदाहरण के लिए इंडियन बैंक के डीडी के लिए निर्धारित आवेदन पत्र पर छपे इस निर्देश को देखें। निधि अंतरण अनुदेशों को स्वीकार करने हेतु शर्तें। एक, विप्रेषण या इलेक्ट्रॉनिक संदेश की सुपुर्दगी में विलंब या उसके संप्रेषण में या सुपुर्दगी में कोई गलती, भूल या चूक या किसी भी कारणवश संदेश का आशय निकलने में गलती या प्राप्त संदेश को गलत रूप से समझने से या गंतव्य स्थान के बैंक के कृत्य से या उसके नियंत्रण से परे घटना के कारण होने वाली हानि या क्षति के लिए विप्रेषक बैंक जिम्मेदार नहीं होगा। दो, विप्रेषक सभी भुगतान अनुदेशों को सावधानी से जांच करें। तीन, नियत यानी कट ऑफ समय के बाद प्राप्त संदेश को अगले कार्य दिवस को भेजा जाएगा। इस उदाहरण में प्रयुक्त विप्रेषण और विप्रेषक शब्द बैंकिंग क्षेत्र में प्रचलित रेमिटिंग और रेमिटर के क्लिष्ट हिंदी अनुवाद हैं। इसी तरह के अनुवादों की वजह से बैंक अथवा दूसरे प्रशासनिक कार्यालयों के कर्मचारी बहाना बनाते हैं कि उन्हें हिंदी नहीं आती है। कभी-कभी वाणिज्य व्यापार की भाषा भी अनूदित और कृत्रिम होने की वजह से नीरस, जटिल और उबाऊ हो जाती है। एक उदाहरण देखिए। विदेशी आवक नगण्य होने से सोना व चांदी में तेजी। यद्यपि लंदन बाजार में कुछ तेजड़िए इलियट लहर फार्मूले के अनुसार सोने में तेजी की पांचवीं लहर में भाव भविष्य में एक हज़ार डॉलर तक पहुंचने का सपना देख रहे थे, तथापि वर्तमान भावों पर मुनाफा खाऊ बिकवाली बढ़ने से लंदन में सोना 344 डॉलर से घटकर कल सायं 342 डॉलर रह जाने की खबर से शुरू में स्वर्ण बिस्कुट के भाव 5625 रुपये से गिरकर नीचे में 5570 रुपये तक आ गए थे।
विज्ञान एवं तकनीक का क्षेत्र अपेक्षाकृत जटिल माना जाता है। इन विषयों की पढ़ाई प्रायः अंग्रेजी में ही होती है। इसके बावजूद हिंदी माध्यम से विज्ञान और तकनीक की पढ़ाई करने वाले विद्यार्थियों की संख्या कम नहीं है। आधुनिक युग में हिंदी में विज्ञान संबंधी कुछ लेखन हुआ है। हिंदी में संस्कृत शब्दों के साथ अंतर्राष्ट्रीय वैज्ञानिक शब्दावली को ग्रहण कर लिया गया है, जैसे ammonia, sulphate, hydrogen, nitrogen, oxygen, carbon dioxide, helium, acid, ozone, calorie, methane, radioactive, voltage आदि। लेकिन इसी के साथ बहुत से अनूदित शब्द भी हिंदी में प्रचलित हैं, जैसे अणु, परमाणु, उत्प्रेरक, ग्रेफाइट, भौतिकी, रसायन, रासायनिक, सूक्ष्मदर्शी, अपचय, क्वथन, भूस्खलन, ऊतक, पारिस्थितिकी, ऊष्मा, गतिज ऊर्जा, नत्रजन, वाष्पन, गलनांक, द्रव्यमान, तापमान, चुंबक, चुंबकीय, सुचालक, कुचालक, उत्तल, अवतल, संघनन आदि। हिंदी में विपुल मात्रा में तकनीकी शब्द मौजूद हैं। ये शब्द ज़्यादातर अंग्रेजी से हिंदी में आए हैं। पारिभाषिक और तकनीकी शब्दों के निर्माण की प्रक्रिया एक जैसी होती है। इनके निर्माण के समय प्रायः इस बात का ध्यान रखा जाता है कि ये अपनी भाषा की प्रकृति के अनुरूप हों, ये सटीक अर्थ संप्रेषण में सक्षम हों और आसानी से सबकी ज़बान पर चढ़ जाएं। इन शब्दों को बनाते समय अक्सर संस्कृत का और कभी-कभी फारसी का आधार ग्रहण किया जाता है। उदाहरण के लिए कुछ तकनीकी शब्द देखिए। टेबल का साधारण अर्थ है मेज़, लेकिन इनसे तकनीकी शब्द बनते हैं सारणी, तालिका, पटल। इसी से थोड़े हेर फेर के साथ सारणीबद्ध, विषय सूची और सदन पटल शब्द भी बनते हैं। टैक्ट से युक्ति, टैक्टफुल से व्यवहार कुशल और चतुर, टैग से नत्थी करना, टेक होम पे से हाथ वेतन, टैलेंट सर्च से प्रतिभा खोज, टैंजिबल एसेट से मूर्त परिसंपत्ति, टाइम अलाउड से अनुमत समय, टाइम बार्ड से समयबद्ध, टेंडर नोटिस से निविदा सूचना, टेन्योर ऑफ लैंड से पट्टेदारी, टाइम स्टैम्प से समय मुहर, टोकन से संकेत और सांकेतिक, टोकन स्ट्राइक से सांकेतिक हड़ताल, टोपोग्राफी से स्थलाकृति, टैरिफ से प्रशुल्क और टास्क फोर्स से कार्यदल जैसे तकनीकी शब्द बनते हैं। इनमें से कुछ शब्द हिंदी में प्रचलित हैं और कुछ शब्द बड़े अजीब हैं, जैसे हाथ वेतन और समय मुहर। ये शब्द हिंदी की प्रकृति के अनुरूप नहीं है।
हिंदी का प्रयोग विधि एवं सामाजिक विज्ञान के क्षेत्र में भी होता है। आज़ादी के बाद हिंदी को राजभाषा का दर्जा मिलने के बाद इसे विधि एवं न्याय क्षेत्र में भी अपनाने का प्रश्न उठा। इसके लिए अंग्रेजी के शब्दों की जगह हिंदी के शब्दों का निर्धारण किया गया और आधार स्वरूप संस्कृत तथा फारसी के शब्दों को ग्रहण किया गया। प्रशासनिक हिंदी की तरह विधि क्षेत्र की हिंदी में भी स्पष्टता और एकार्थता होती है। वैज्ञानिक तथा तकनीकी शब्दावली आयोग द्वारा निर्मित प्रशासनिक शब्दावली में बहुत से शब्द एकाधिक अर्थ वाले भी हैं, जैसे रिलीज, रिलीज डेट, रिलेटिव और एब्रिज। रिलीज के अर्थ हैं शिथिलता, रियायत, ढील, विश्रांति, शिथिलीकरण, शिथिलन। इसी तरह बहुत सारे अन्य शब्दों के भी एकाधिक अर्थ हैं जो विशेष संदर्भों से जुड़े हैं। न्यायिक और विधि क्षेत्र से संबंधित कुछ शब्द देखिए। अपहरण, एबडक्शन, मालखाना, एबडिटरी, फरारी या फरार, एब्सकॉन्डर, अनुपस्थिति, गैरहाजिर या अभाव, एब्सेंस, वयस्क मताधिकार, एडल्ट फ्रेंचाइज, कार्य, कृत्य अथवा अधिनियम, एक्ट, अभियुक्त, एक्यूज्ड, लेखा परीक्षा, संपरीक्षा, ऑडिट, सौदेबाजी, सौदाकारी, बार्गेनिंग, अव्यवस्था, डिसऑर्गेनाइजेशन, विवाद, झगड़ा, डिस्प्यूट, निर्लाभ, पदोन्नति, ड्राई प्रमोशन, आपात, आपातकाल, इमरजेंसी आदि। सामाजिक विज्ञान के क्षेत्र जैसे राजनीति विज्ञान, समाजशास्त्र, अर्थशास्त्र, इतिहास आदि में भी हिंदी का प्रयोग किया जाता है। इन क्षेत्रों में प्रयुक्त भाषा की प्रमुख विशेषता इनकी विशिष्ट शब्दावली होती है, जैसे पाषाण युग, हड़प्पा सभ्यता, प्रागैतिहासिक, पुरातात्विक, ताम्रपत्र, शिलालेख, सामंतवाद, मुद्रा, पूंजी, पूंजीवाद, राजतंत्र, साम्राज्यवाद, फांसीवाद, अधिनायकवाद, मार्क्सवाद, स्वतंत्रता संग्राम, लोकतंत्र, संविधान, शोषण, सामाजिक भेदभाव, समानता, स्वतंत्रता और बंधुत्व, स्त्री सशक्तिकरण आदि। इनके अलावा सभी खेलों की भी अपनी अलग शब्दावली होती है। हिंदी में कई तरह के शब्द प्रचलित हैं। इन्हें तत्सम, तद्भव, देशज और विदेशी शब्द कहा जाता है। निर्मिति के आधार पर इन्हें सामान्य, यौगिक और योगरूढ़ शब्द कहते हैं। इनके अलावा कुछ पारिभाषिक शब्द भी होते हैं।
शब्दकोश में पारिभाषिक शब्द का अर्थ इस प्रकार दिया गया है, जिस शब्द का व्यवहार किसी विशेष अर्थ के संकेत के रूप में किया जाए अथवा किसी के गुण, धर्म, स्वभाव आदि के ठीक ठीक विवरण से संबंध रखने वाला। वास्तव में पारिभाषिक शब्द किसी विशेष संदर्भ में किसी खास अर्थ का संकेत करते हैं, जैसे अतिक्रमण यानी वायलेशन, अधीन यानी सब्जेक्ट, अनुच्छेद आर्टिकल, न्यूनतम एब्रिज, अभिकर्ता एजेंट, अभियाचना डिमांड आदि। ये पारिभाषिक शब्द भारतीय संविधान परिषद द्वारा स्वीकृत हैं और संविधान शब्दावली में शामिल हैं। वहाँ इनका अर्थ निश्चित और स्पष्ट है। ये एकार्थक हैं, लेकिन सामान्य रूप से वायलेशन का अर्थ अतिक्रमण ही नहीं, उल्लंघन, भंग, अपवित्रीकरण, अपमान और तिरस्कार भी होता है। इसी तरह सब्जेक्ट का अर्थ परतंत्र, पराधीन, विषय आदि, आर्टिकल का अर्थ भाग, लेख, निबंध आदि, एब्रिज का अर्थ संक्षिप्त करना, घटाना आदि, एजेंट का अर्थ कर्ता, कारक, आढ़तिया, प्रतिनिधि आदि और डिमांड का अर्थ मांग, दावा आदि भी होता है। हिंदी में सभी विषयों से संबंधित ऐसे पारिभाषिक शब्दों की संख्या हजारों में है। सूचना तकनीक के अभूतपूर्व विकास तथा इंटरनेट के प्रचलन के कारण कुछ ऐसे सॉफ्टवेयर बनाए गए हैं जिससे कंप्यूटर पर हिंदी में लिखना आसान हो गया है। कृतिदेव ऐसा ही सॉफ्टवेयर है। अधिकतर सरकारी कार्य कृतिदेव में होते हैं। लेकिन हाल के वर्षों में गूगल ने एक नया सॉफ्टवेयर विकसित किया है। गूगल इनपुट के द्वारा अंग्रेजी से हिंदी में टाइप करना बहुत आसान हो गया है। नए सॉफ्टवेयर के द्वारा हिंदी के शब्दों को उनकी वर्तनी के अनुसार अंग्रेजी में टाइप करते ही उनके देवनागरी वाले रूप आ जाते हैं। इसका प्रयोग अब बहुतायत में होने लगा है। इधर एक ऐसा भी सॉफ्टवेयर तैयार किया गया है जिसके द्वारा हिंदी को बोल कर लिखा जा सकता है। इस तरह भी हिंदी लगातार लोकप्रिय होती जा रही है और उसका विस्तार होता जा रहा है। हिंदी क्षेत्रीय भाषा के साथ साथ राष्ट्रीय भाषा भी है। अब वह अंतर्राष्ट्रीय भाषा बनने की दिशा में अग्रसर है। हिंदी भारत की राजभाषा के साथ साथ राष्ट्रभाषा भी है। वह व्यापक भौगोलिक क्षेत्र की भाषा है। इसका प्रयोग सामान्य बोलचाल के अलावा साहित्य, शिक्षा, जनसंचार, वाणिज्य व्यापार, विज्ञान और तकनीक, विधि, सामाजिक विज्ञान तथा प्रशासनिक कार्यों के लिए होता है।
इन सभी क्षेत्रों की हिंदी में पर्याप्त भिन्नता है। अलग अलग प्रकारियों के लिए अलग अलग भाषा का प्रयोग हिंदी की समृद्धि का द्योतक है। इसमें तकनीकी एवं पारिभाषिक शब्द भी प्रभूत मात्रा में पाए जाते हैं। पिछले दो दशकों में कुछ ऐसे सॉफ्टवेयर बनाए गए हैं जिनके द्वारा अंग्रेजी में टाइप करने से देवनागरी में हिंदी को लिखा जा सकता है। आज हमने जिन बिंदुओं पर विचार किया वे हैं वर्तमान में हिंदी की स्थिति, विभिन्न क्षेत्रों में हिंदी का स्वरूप, साहित्यिक हिंदी, मीडिया की हिंदी, प्रयोजनमूलक हिंदी, प्रशासनिक हिंदी, वाणिज्य व्यापार की हिंदी, विज्ञान एवं तकनीक के क्षेत्र में हिंदी, विविध क्षेत्रों में हिंदी। अब हम अपनी चर्चा को यहीं समाप्त करते हैं। आपके प्रश्न और सुझाव हमेशा आमंत्रित हैं। नमस्कार।